क्लास 10 मैट्स प्रसनावली 1.4 पहला क्वेशन क्या है बिना लंबी विभाजन पर किरिया किये बिना यानि पूरा लंबा भाग नहीं देना है इनको बिना भाग किये बता देना है कि निमलिखित प्रिमेर संख्याएं ये सबी प्रिमेर संख्याएं दी हैं क्या इनके दसमलो के अंदर जाएगा पॉइंट्स के अंदर जाएगा तो क्या वो परसार शांत होंगे या अहिसांत पावरती होंगे यानि सांत का मतलब की वो रुख जाएंगी जैसे 21 को हम 5 से भाग करें तो 5 को का 20 एक से इस फल अब गाने दसमलव केंदर शुरू करें भाग तो दसमलव लगके जीरो पांच तुना 10 यानि चार के बाद पॉइंट दो दो पर जाकर रुख गया है यानि तब तो क्या हो गए दसमलव पुर्सान प्रसार सांत हो गया ओर यह चलता है रहता रुकता ही नहीं फिर ये क्या हो जाता ऐसांत आवरती इनके अंदर भी अगर दो तीन चार के बाद फिर दो तीन चार दो तीन चार दो तीन चार इस तरह तब उसको हम ऐसांत आवरती कहेंगे यानि बताना है कि रुक दिसमलोग परसार सांथ है और इस तरह भाग भी नहीं करना तो देखते हैं क्या तरीका है पहला पार्ट तेरा वटे तीन हजार एकसो पचीस आपने करना क्या है नीचे वालों के गुनखंड कर लेने जो भी नीचे संक्या दी हो हर के अंदर जो भी है तो हम यहां लिखेंगे इकती सो पचीस वराबर इकती सो पचीस के आपने इधर उनमखंड करके देख लेनी है उनमखंड करने हमें आते हैं पहले दो से नहीं हो रहा क्योंकि पिछे समसंख्या नहीं है पांच है फिर तीन से भाग करते हैं तीन और एक चार दो छे और पांच ग्यारा अंकों का जो उट ग्यारा है तो तीन से भाग नहीं होगा पांच से हो जाएगा पांच एका तीस एक बच गए पांच तुनी दस 25 फिर से 5 पर जा रहा है 125 फिर से 5 पर जा रहा है 25 और 5 एकम 5 यानि गूंडखंट क्या आ गए इसकी 5 की पावर 5 यानि 5 बार रही तो ये जो काम है आपने ये रफ के अंदर करना है इसके बाद 13 बटे 3125 को मैं क्या लिख सकता हूं 5 की पावर 5 तो क्या इसके साथ मैं कुछ और लगा सकता हूं क्या ये लिख सकता हूं 2 की पावर 0 क्या होगी दरसल किसी भी संख्या कि यदि हम पावर 0 लगा दे उसका मतलब एक होता है कि कोई भी संख्या हो एक की 0, हजार की 0, लाख की 0 पावर ये दी 0 है तो इसकी पूरे की वेल्यू क्या होगी वन होगी तो अभी ये किस रूप का हो गया तो यहां हर पाँच की पावर M गुणा 2 की पावर N के रूप का है और हम जानते हैं जब भी कोई नीचे वाली संख्या 5 और 2 के गुणा के पावर में आ जाती है तब वह क्या होती है हमेशा उसका दर्समलोब परसार क्या होगा सान्थ होगा इसलिए 13 बटे 30125 का दर्समलोब परसार सान्थ है यानि जब हम इसको भाग करेंगे तो कुछ दर चलने के बाद ये रुक जाएगा सान्थ होगा तो कहने का मतलब कोई भी हमारा जो नीचे की संख्या है हर जिससे भाग करना है वो यदि इस रूप का बन जाए यानि उसके गुनदखंट नीचे वाली संख्या के गुनदखंट जब भी पांच और दो के गुनदखंट के रूप में आ जाए तब तो क्या होगा सान्थ होगा इससे अलग कोई संख्या आएगी तब भाए आई शान्थ हो जाएगा यह हमने द्यान रखना है दूसरा पार्ट यहां आठ के गुनदखंट क्या है आठ क्या होता है दो गुना दो गुना दो यहां आठ वरबर क्या होगा दो की पावर तीन तो यहां भी क्या लिख सकते है सब तरह बटे आठ को क्या लिख सकते है दो की पावर तीन होना हमें और क्या लेना होता है 5 हम खुद लगा सकते है 5 की पावर 0 तो यह भी क्या है 2 की पावर M गुणा 5 की पावर N के रूप का चुका है इसलिए यह भी क्या होगा 7 होगा यह जब भी 2 और 5 के गुणखंड के रूप में आजाएगा या तो अकेला 2 आजाएगे तब हम 5 अपनी तरब से लगा देंगे और अकेला 5 आए तब 2 अपनी तरब से लगा देंगे यानि 5 और 2 के इलावा और कोई नहीं होना चाहिए तीसरे पार्ट के अंदर देखते हैं क्या आता है 455 के गुणखंड क्या होंगे पांच और चार नौर पांच चरुदा तीन से तो भाग नहीं होता पांच निम्मे एक के साथ पर जाएगा तेरा तो चोण सट बटे चार सो पच्पन क्या वेल्यू आई है इसको क्या लिख सकते हैं हम चोण सट बटे पांच गुणखंड साथ गुणखंड तेरा उपर उपर जो भी हो हमें कोई उससे लेना देना नहीं है तो ये क्या आया है पांच की गात आगई, साथ की गात एक, तीरा की गात एक हमें चाहिए पांच और दो केवल तो इसका प्रसार क्या होगा है सांत तो इस तरह हमें सारे क्वेस्चन हल करने है यहां दो और पांच का क्या मतलब होता है कि जब भी 2, 2, 5, 10, 10 से किसी को भाग करते हैं तो वो अपने आप ही पूरा पूरा भाग हो जाता है तो इसके कुछ एक पार्ट सोर करते हैं बाकि आपने खुद भी करने होंगे कि चौथा पार्ट पंद्रा बटे सोड़ा सो पांचवां अनती बटे तीन सो तर्तालिस छटा दो पांच की पाउर में दे रखा को जुरूत नहीं है साथवे के अंदर साथ दे रखा है आठावा पार्ट इपोर्टेंट है छे बटे पंद्रा यहां सोड़ा सो के गुन खंट क्या होंगे दो से आठ सो चार सो दो सो दो से भाग होता है तब तक हम करते जाएंगे पचास पच्चीस पांच एकम पांच एक दो तीन चार पांच छे यानी पंद्रा बटे दो की पाउर छे पांच की बाउर दो तो दो की पावर M पावर N के रूप का आ गया है यानि गुंडखंट दो और पाँच के गातों के रूप में है तो यह क्या हो जाएगा इसका दसमलोग प्रसार सांत हो जाएगा इसके अंदर तीन सब तरतालिस तीन और चार साथ तीन-दस तीन से भाग नहीं होता साथ से साथ चोकेट थाईस साथ निमत्रे सिट तो हर क्या है साथ की पावर तीन है लेकिन हमें चाहिए दो और पाँच की पावर हो दो और पाँच की गाते हो तो यह क्या होगा आशांत हो जाएगा इसके अंदर जब हम इसको सीधा करते हैं तो पंदरा के गुंट करण तीन और पांच तो तीन और पांच हमें चाहिए दो और पांच तो ये ऐशान्त आवरती लेकिन इसको भी आपने क्या करना है पहले काट लेना है तीन डुने च्हें तीन पंदरा यानी दो पांच है दो पांच को क्या लिख सकते हैं पांच की पावर एक दो की पावर जीरो तो ये क्या हो जाएगा सांत इसलिए इसको द्यान रखना है ये ट्रीकी क्वेस्चन है वो जाने के लिए दे दिया जाता है कई बार तो इसके अंदर हमने जो concept है वो मुखे समझ लिया है कि हमने जो भी base नीचे दिया है denominator के अंदर हर के अंदर उसके गुनखंड कर लेने है सरो पर थम रफशीट के अंदर वो उनखंड करने के बाद उनको देख लेना है कि वो किस गात के रूप में है या तो अकेला दो के पावर कुछ पावर आजाए पांच चार या अकेला पांच आजाए उसकी पावर एक दो तीन या दोनों या आजाए तब इन स्थितियों के अंदर क्या होगा नसमलों परसार सांथ हो जाएगा बाकियों के अंदर आई शांथ होगा आई शांथ के अंदर भी कई बार क्या है बार बार रिपीट होता है और कई बार रिपीट नहीं होता तो उसके अंदर इसके जो पार्ट बचे के वो आपने खुद करने है सेकंड कोस्टिन इसी से रिलेटिड है सेकंड कोस्टिन के अंदर क्या है उपर दिये गे परसन में उन प्रेमेर संख्याओं के दस्मलों परसारों को लिखिए जो सांथ है कितने तक जब इसको भाग करेंगे कितने पर जाएगा तो ये दो बटे पांच आया था उपर नीचे दो से गुणा कर दें तो ये क्या हो गया चार बटे दस दस से इसको भाग करेंगे तो 0.4 तो इस तरह हमें पॉइंटों के अंदर इसको आगे रखना है आप सिधा भाग दे सकते हैं इसी तरह इसको भी 2 की पावर 6, 5 की पावर 2 यानि सोडा सो का क्या है 15 के अंदर भाग देना है फिर पॉइंटों में कितना उतराता है वो लिख देना है यानि पहले पार्ट के जो जो समलोग पर सार सांथ थे उनको आगे डिवाइड करके आपने दिखा देना है जो एसांदावर्ती थे उनको हमने छोड़ देना है एक कोशिन बचता है लास्ट वो और देखते हैं इसका एक्सरसाइज 1.4 का लास्ट कोशिन कुछ वास्तिक संख्याओं के दसमलोग पर सार दिये हैं प्रतेक स्थिती के लिए निधारित करें कि क्या यह प्रिमे संख्या है या नहीं पहले चेक करना है प्रिमे संख्या है या नहीं यदि यह प्रिमे संख्या है और पी बाई क्यू के रोप की है तो क्यों के अब आजे गुंखंटों के बारे में आप क्या कह सकते हैं दो काम करने हैं तहला तो ये है हमारा दसमलोग परसार इसके बारे में हम क्या जानते हैं कि दसमलोग के बार जब कोई संख्या इसके जो अंख है वो रुक जाते हैं यानि इस तरह आगे रिपीट नहीं हो रहे एक स्थान पर रुप गए हैं तब यह है प्रेमिय संख्या होगी क्योंकि हम इसका पॉइंट हटा कर इसको लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं पॉइंट हटाया लीचे कितनी सुनने लगेगी यतने अंक हैं एक दो तीन चार पांच है साला नो दसकी घात नो तो पी वाई क्यों के फॉर्म की हो गई तो चुंकि हमने तालिस पॉइंट दो तीन चार पांच है साथ आठ नो को पी वाई क्यों के रूप का लिखा है लिख दिया है इसलिए यह है प्रेमिय संख्या है उसके बाद दूसरा आप क्या कह रहा है किसके आवाजे गुंडखंडों के बारे में आप क्या कह सकते है तो प्रतेक प्रेमिय संख्या जिसका की दसनलो प्रसार सांथ होता है उसको हम दो और पांच की गातों के रूप में लिख सकते है यानि दस की पावर नो और ये क्या होगी 2 की power M, 5 की power N इसको हम यहाँ check भी कर सकते हैं 10 की power 9 को हम क्या लिख सकते हैं 2 की power 9 गुणा, 5 की power 9 तो यह हर होता है उसके यह बाचे गुनखंड क्या होते हैं 2 और 5 के गुणा के रूप के होते हैं यह हम पीछे सीख चुके हैं दूसरा पार्ट इसको हम लिखेंगे कि ये दो और पांच के गातों के गुन खल के रूप में लिखा जा सकता है दूसरा पार्ट 0.120 1200 12000 1240 and so on यानि continue है रुक नहीं रहा इसका दसमलोब परसार इसका मतलब non-terminating और non-repeating है यानि कि दसमलोब परसार है शान्त है और आवर्त भी नहीं हो रहा है यानि अनावर्त है अनावर्ती है तो ये क्या हो जाएगी आपरिमे संख्या हो जाएगी तो इसको हमें आके हल करने की आवशक्तान नहीं है तीसरा पार्ट योकि लास्ट पार्ट है 43.12345689 इसके उपर क्या है बार लगा हुआ है तो इस जैसा ही है लेकिन फर्क्या है कि इसके उपर बार नहीं था यहां पर रुग गी थी ये इसके उपर बार है इसका मतलब यदि बार हटाएं फिर 1,2,3,4,5,6,7,8,9 के उपर बार वो हटाएंगी तगले के उपर बार यानि ये कभी रुकेगा नहीं एक से नो फिर एक से नो एक से नो इस तरह चलता जाएगा तो ये क्या हो जाएगा आशांत आवरती हो जाएगा non-terminating repeat हो रहा है अरबार यही आ रहा है जब non-terminate repeat होता है तब किया होता है वो प्रीमे संख्या होती है यह हम जानते है नायध क्लास के अंदर हमने इसको डीटेल के अंदर पढ़ा भी है और इसका जब हम पी भाई क्यू के form में इसको लिखेंगे, तो Q का रूप क्या होगा, तो P by Q के रूप में Q का रूप दो गुना M, पांच गुना N के रूप का नहीं होगा, ये ध्यान रखना है, कि जब भी दसमलो परसार सांथ होता है, तब इसको वो हमेशा जो नीचे वाला है, वो क्या होता है, दो और पांच के गातों के गुन्फिल के रूप का होता है, और जब भी आई शान्त, आवरती होता है, तो उखती तो वो प्रिमे संख्या है, लेकिन Q का रूप, इसके रूप का नहीं होगा, क्योंकि इसका रूप का होता ही, तो ये शान्त हो जाएगा, रुक जाएगा, कहीं न कहीं, तो इसलिए इसको दो और पांच के इसके गुन्फिल के इसलिए एक प्वेंट चार हमारी कंप्लीट हो गई है, पूरा पहला चैप्टरी कंप्लीट हो गया है, इससे काफी सारे MCQ's क्वेशन उचे जा सकते हैं इस साल, CBSE और अजर बोर्ड के अंदर भी, तो आपने इसका जो कंसेप्ट है वो पूरी तरह से ध्यान में रखना है कौन सी प्रिमें संख्या होती है, कौन सी एप्रिमें, किन के दिसंगलों परसार सांथ होते हैं, किन के एशांथ होते हैं, फिर एशांथ के अंदर एशांथ आवरती, एशांथ अनावरती, इस सब ध्यान होगा, कंसेप्ट कलीर होगा, बेस कलीर है, तो काफी स्कॉरिंग opportunities है आपके पास thank you